आ लेकरा मेंधिक सके और बटेप मोनें चेसीर फोर्स डायय ग्राम करां चक्पप यह करीड को से मतले नचीजप पर लोड़िंग करें सक्षी सदेश कवाने सेब्स केरें सहे ऐएक दानुंक्य में अयुट मोने दृफिर्वेच अपड़र समस्कस्तारा है इतों सपोर्ट ने पार रियक्ष्ण आओते तो रियक्ष्ण सोध वाना तो ऐकोल डिस्टन्स चे बनने बाज तो जह रियक्ष्ण छेथे पी बाइटू थाइचे रियक्ष्ण के विना सुध आपड़ा आगाड जोई शू बराबर प Shield यहीं low लागे हो से इकत पर यह लागे वह स्टेणे के इस्टरिबिशन थे लाई नू रची वितना panculia t sendiri रॉछ नू spectrum laz». पर मीटर में जा साम आवे छे आज यह रहे आ लोड ने पॉइंट लोड मा कनवर्ट करवाना होई त्यारे तेने लेंथ बीम नीजिटली लेंथ होई छे ते लेंथ साथे मैल्टिप्लाइ कर देवानू तो तमने ते टोटाल लोड नी वैल्यू मड़ी जाए तोटाल लोड माच थाए ते मिडल मायके miele में चाह्या तो आने अकब्कवा यूनियुफॉर्मली डिस्टिबीटर लोड अर 이 था रिटनो जो लोडिंग कंडिशन ंव Этот Сейчас वेर oh stop सबीच के जम्धम लैंथ वत्ती जैसे तरहने लोडिक पर वत्ती में पर तौने वामावये चे युनिफर्म लज ऱल बीम खें बीम नीवच च्छार इतनी कपल म लागे लिए उयर कपल बसके लोडिंग और वह यहाओ चे शपोर्ट एन्ड रिएक्शन अध्या रहें वह अपडग सब्लाइब चाल बेजिक बेजिक जो खें तो fixe support होई, fixe support होई तो तो त्यानी 3 reaction होई छे कई-कई, 1 rx, rx, ry और 1, moment m पर है तो fixe पर नी 3 reaction होई छे, hinge support तेनी 2 reaction होई छे आएzeigt कोई पर्फ्रकानी मॉमेट अधवा कपल होती नाथ ही दिया भर टो फब्यूर्वा क taken तोyu फक्त आ रेक्स ने और रो वाई बेज रिहक्षन हो ऊए जर्छNY परट परट प्रीचलशन रूरच मात कोई अजने काई 특별 दस्युद्ण केक्षिश्ण। रोलर शुपकर निया तें डबल रोलर शुपट्नी इन वर्टिकल टीक्जर्ट रीक्षिन ने एक मोमेंट हो चें बराबर आर इतना बनने बाज डिया ड़ा डाल वी तेया डबल रोलर सुपकर के वाई इफ इंटर्नल हींज इस प्रेजंट देन द बंडिंग मॉमेंट एड़ पॉइंट इस कंसीडर एस जीरू कर दो एक कंटिलेवर भीम छे अनिया बत्चे हींज आवेली छे आने इसाथे बीजु एक पॉर्शनेटले बीजु एक भीम कनेक्ट ठेलो चे तेने रोल्लर सपोट आपेलो छे तो आज बत्चे नों पॉइंट छे हींज पॉइंट के वेए त्या मॉमेंट केटली लियावा जीरो कंसीडा करवानी छे बेराबर टाइपस व बीम जो इले टाइपस में गणा बड़ा छे परन्तु जे इंपोर्ट अंदने तमने याद नहीं रहता हो तेज में जणाएवा छे तो प्रॉप्ड केंटी लीवर बीम को ने के वाई तो एक केंटी लीवर भीम होई अन्ने खेडा पर जो खाली केंटी लीवर भी मार इतनों उचे परन्तु जो छेडा पर तम्हें रोलर सपोट लगाए देऊ बड़ाबर तो यह बीम बनी जाए तैने करें प्रॉप्ड केंटी लीवर भीम होने को आप पहलो जे सपोट चे फीक्स बाकिन बेकरता वधारे एक करता जो रॉलर सपोर्ट लगा दिट्याव मावें तो देंचे भीम बढ़िया जाया ज κάν़ देन देंचे भाख div बाकिना रोलर सपोट हो धार जबने तेने के बाए कंटिनियस बीम जन्रली एक्वेशनस पुछाई रहें स्टेटली डिटेर्मिनेट स्रक्चर कोने के बाए बराबर आजे छे ए थीरियो मसिंस मापन आवेचे तो statically determinate structure को ने क्या वाई तो structure which can be analyzed by applying equation of static equilibrium static equilibrium ना equation ने apply करी ने जे पर structure छे तेने आजम analyze करी सको तो ने ने क्या हमाँ statically determinate sigma fx is equal to 0 sigma fx is equal to 0 sigma fz is equal to 0 बराबर 2d मार्टे आतरों जे equation छे ते static equilibrium ना equation छे बराबर sigma fx Lx direction मा बद्दा फोर्स y direction मा बद्दा फोर्स औने z direction मा बद्दा फोर्स 0 थवा जोई अन्या statically determinate structure माटे सुमोई छे तो r is equal to e अब आर कोने के वाई ने कोने के वाई नीचे जनावी छे आर एटला के total number of external support reaction total number of external support reaction अन्या e जे चे total number of available equilibrium condition बराबर आर एले total number of external support reaction नहीं एले total number of available equilibrium conditions अई equilibrium condition 3 छे बराबर तो support reaction आपने जोए तो आर इतनों एक बीम होई बराबर आए फिक्स चे आए रोलर छे बराबर तो आए एक support reaction बे और त्रोण बराबर त्रोण support reaction थे या और त्रोण equilibrium condition छे 2D case में आपने 2D case बराबर तो तमरो आज ए श्टक्चर थे यू ए श्टक्चर के उथाई statically determinate structure थे यू परन्तु जो तमारी जै रियक्सन छे हवे आज भी मनें आपने आगळवधार दीदू अना ही बीजू एक रोलर सपर्ट मुखी दीदू तही रियक्सन केटला थे गया चार रियक्सन थे गया अनेक्विलिबियू कंडिशन केटली थे त्रोन अच्छे तो फोर गेटर दन थे थे यू तो जारे पन्यू रियक्सन ग्रेटर दन एक्विलिबियू कंडिशन थे जाए टे टाइम ए तमारो स्टक्चर स्ट्यिकली indeterminate थे जाए बेराबर तो इन डीटर्मिने स्ट्रक्चेर मासु था एक त्या कॉम्पेलिटिव ए स्ट्रक्चेर ना एनालिसिस करवा माटे इक्वेशन ही जरूर पड़े बेराबर कॉम्पेटिबिलिटि एक्वेशन काया काया चै तो डीफ्लेक्शन, लॉप और रोटेशन आओए जह पंड अवा जह एक्वेशन जरूर पड़े मिन्स के आ मेथरस अप्लाई करी पड़े डीफ्लेक्शन सोदू पड़े, फ्लॉप पड़े, रोटेशन सोदू पड़े जहाना माटे जह इन डीटर्मिने स्ट्रक्चर जहे नूं आणालिस करवा माटे अनि इन डिटर्मेटर स्ट्रक्चर के आरे के बाई के जारे आर is greater than e होई त्यारे आर जे छे ए एक्स्टरनल सपोर्ट रियक्षन छे न ई जे छे तोटल नमबर अफ इक्विलिबिर्यम कंडिशन छे हावे जे 2D स्ट्रक्चर छे त्यानी स्टेबिलिटी नी बात करे तो स्टेबिलिटी आप 2D स्ट्रक्चर स्टेबिलिटी आप 2D स्ट्रक्चर माटे इंपरन्ट कंडिशन्स कही छे के तो मीनिमम थ्री एक्स्टरनल रियक्षन जोए उच्छामची तॉन एक्स्टेनल रेक््षिन त्हो भी जोई वुद नाट कन कर दर द रिक ना हो भी छो जो को करो सिज एर फ़र एनालीसेश कौई पन बीम छे तोक ईनु अथ्वा स्ट्रक्चर नू तुमऌन अलेसिश करल उन चहें लगी प्रोसिजर एक्सञाफ लाइकरवाने छे को तो श्योहति fat sam एक्वैशन न करीने एक्सेन लिएक्सेन स्ट्राइप्स करें कर्वा ने स्ट्राइं कर्वा रिरुग पर आखाटेशुगं है करें च्रण मा चल्य जो है और अब टो पर अब अगर्डेक्शंब्स त्यारी तुमने वडाहा समाज पर येशे फॉर बेंडिंग मोमेट एंड शियर फॉर्स 25 वोगाँ चे बेंडिंग मोमेट अन्य सियर फॉर्स सोधवन होई छे पची जाना डायाग्राम ड्रो करवाना होई चे तेग एकजमपल आपने जोई लिए बराबर तो फाइंड सपोर्ट रियक्शन सब्सक्राइब एकजमपल चे बराबर आए जे छे फिक्स फिक्स अपोट चे आज चे रोलर सपोट चे तमने खवाचे फिक्स सपोट होई त्याहां ब्या रियक्शन आवे जो मैं लग्षी देदी छे आरे अने यह चे एल होरीजन्टल आरे व टू थ्री डिस्टंस आपेज देदी अब आपना इजारे पर उपर की दू तेम जो सपोट रियक्शन तमारे सोथी होई तो कंपेट ओ एक्विलिब्रियम कंडिशन से अपलाई करवानी छे तो सिग्मा एफ एक्स इस इकल टू जीरो इटले के एक्स डाइरेक्शन में अन प्रड़ाइट से आप टो जीरो करें तो ब्रट एकल लागे अच्छे तो एच्छे तो इस इकल टू जीरो पके एंसिक माई अफट्पमाइट फोर्स लागता होई तिने चीरो कर देवाना तो ब्रट इगल डाइरेक्शन लागे छे आर ने आरबी यह बनने इवनी डाइर डीडेक्षिन मा ब्राबर नहीं कोई आर इतना उपंधी डायरेक्षिन हो भी जो लाकतो होते धारों के बाबर हुआ अधिए थ्रीहंट्रेड्ड औहों वैं पोर्स लाखतो होते है तो यह माइनस थ्रीहंद्रेड करी दापड़े बड़ाबर तो आपने ही सित्तेर प्लस हंड्रेड प्लस फिप्टी माइनस थ्री हंड्रे लखी छो केम क्या विरुद्ध डाइरेक्शन मां जाएचे बड़ाबर अपने थर्ड एकुलेबरियम कंडिशन लेवानी छे सिगमा एमजल एकले के मोमेंट अबाउट कोई पन पॉइंट दारों के ए अथा भी कोई पन लई शको छा तो आपने लेज यह आए चे टेकिंग मोमेंट एट बी तो मोमेंट एट बी इस इकल टू जीरो सिगमा एमबी एकल टू जीरो बी पॉइंट आगल मोमेंट लेवानी छे तो आज ए रियेक्शन आ बी पॉइंट माथी पास थाई छे बीच पॉइंट माथी तो ते तो अल्रेडी जीरो थाई जेशे बराबर तो आपड़े आरे छे सेवन्टी हंट्रेड और फिप्टी आच आरे चार कं 400 चार 10 एड़ले आरे इंट्ट टैन माइनस सेवन्टी इंट्फो तॉन्ने तान चार एह एट एंट्रेड इंट्फॉ इन तो दॉलियाट् येन्ट और फायू आबर दा सरवला था से बराबर आयो स्वार ए आडे ने पोजीटिवगे आणू चै ता आब दा मायनस इन्टो एट माइनस एंड़ इन्टो फाइव माइनस फिप्टी इन्टो थ्री इस इक्वोल टू जीरो बराबर मोमेंट अबाउट बी इस इक्वोल टू जीरो आपडे लिदू छे तो तमने रियेक्शन आरे मड़ी जेसे केटली 121 किलो न्यूटन लवे तमारे सुखहें करवाणुअ चे आज एक्वोल तो है तो ऐक्वोल य जे छे। तेन्या आपकने सा निवैलू आड QA2 निवैलू मढ़ी, तो furthermusic तो द्वन्यु, आरबी नी वेलू छै, तो तम्हें एक फुस्त ध्यान मा राखवानी छै का तमने जो आंसर आवह ते पोजिटीव शाहिन मा आवहें, बराबर तम्हारों आवह अनसर पोजिटीव मा आवहें, तो तम्हें आरे नी जे डाइरेक्शन कंसीला गेरी छेले आतो आरे तो आपने आस्रेड लेली दुछे का आरे नी जे डाइरेक्शन छे उपप तरफ अशे आर वे नी जे डाइरेक्शन छे उपप तरफ अशे आपने धारी हुछे बराबर अवे ये धारेली डाइरेक्शन जीค Reynolds चेति साची हाँ तो तम्हारों आंसर पोजिटीव माँच ê अपने जो तम्हारों आंसर नेगेटीव मा का आवए तो तम्हारों या डारेक्ट्ष्ण छेकी गुआळवानी अने तमारी direction बदली देवानी means के नीचे नी direction माहाँ चे तमारो RA आपन नेगेटीम आवे तो RB बन नीचे नी direction माहाँ चे बड़ाबर तो positive sign indicate date RA along assumed direction बड़ाबर positive sign indicate date के RA जे छे तो तमारी assumed direction नी direction माहाँ आगे छे तो support reaction आपने जोई हे बड़ाबर 0, RA बड़ाबर 121 और RB बड़ाबर 99 किलोन्यूटन आभी गे हवे आपने जोगानूँछे shear force shear force के नेगेवाई तो आजे beam चे या beam चे आपने आपने आगड़े में एक लाइन रो करता था परन्तु ए जे लाइन छे त्यार इतना beam होई छे मिंज के तमारो जे 14 beam होई छे तेने अमुक height पण होई छे आने अमुक width पण होई छे आने आजे छे यहनी length पण होई छे बड़ाबर